आइए हमारी जगह पर खड़े हो जाए और दुआ करें, प्रार्थना करें। परमेश्वर आज हम सभी के साथ बात करें। हाथों को उठाए और कहे, प्रभु मुझसे बात कर, मैं तेरी आवाज़ को सुनना चाहता हूँ। मैं आज खाली हाथ न जाऊँ। हाथ उठाए, उठाए, कहे प्यारो, मुंह खोलिए, मुंह खोल कर कहे, परमेश्वर मुझे तेरी आवाज़ को सुनना है। प्रभु मैं तेरी आवाज़ को सुनना चाहता हूँ, मैं तेरी आवाज़ को सुनना चाहती हूँ। मैं खाली हाथ न जाऊं प्रभु, आप मुझसे व्यवहार करें प्यारो। सब कुछ भूल जाए, आपके प्रश्न क्या है, आपकी तकलीफ क्या है, आपके बोझ क्या है, क्या लेकर आप यहाँ पर आए हो, सब कुछ बाजू पर रख दीजिए और प्यारो परमेश्वर की उपस्थिति में खो जाए। प्रभु से कहिए, प्रभु मैं चाहता हूँ, मैं चाहती हूँ, मैं चाहता हूँ, मैं चाहती हूँ आप आज मुझसे बात करो। मैं चाहता हूँ, मैं चाहती हूँ आप मुझसे बात करो। कहिए, कहिए, हाथों को उठाए और कहिए, प्रभु मुझसे बात करो, मुझसे बात करो, मैं खाली हाथ न जाऊं। परमेश्वर हम यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आप हमारे साथ बात करिए, आप हमसे व्यवहार करिए, हम में से कोई आज खाली हाथ न जाए। पवित्र आत्मा यीशु मसीह के नाम में आज ये समय का यहाँ पर आए हुए हर एक लोगों का पूरा नियंत्रण ले लीजिए और इस समय के विरुद्ध कार्यरत हर एक शैतान के कामों को यीशु मसीह नासरी के नाम से बांधते हैं, तोड़ते हैं, निष्फल करते हैं। प्रभु की आवाज को सुनने से रोकने वाली दुष्ट आत्माओं को हम निष्फल करते हैं यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। यीशु मसीह के नाम में कोई भी बीमार है, कोई भी चिंता में है, कोई भी डिप्रेशन में है, किसी को भी शैतान डाइवर्ट कर रहा है वचन सुनने से, शैतान के उस हर एक बंधनों को हम तोड़ते हैं ताकि वे प्रभु का वचन सुन सके यीशु मसीह के नाम में। ओ पवित्र आत्मा आप हमसे व्यवहार करिए, मेरा पूरा नियंत्रण ले लीजिए ताकि जो मैं बोलूं मेरे शब्द न रहे, एक भी शब्द मैं मेरी ओर से ऐड नहीं करना चाहता, नहीं बोलना चाहता, मैं वो ही बोलूं जो आप मुझे बताए। और हम सबको सीखने के लिए प्रभु अनुग्रह दीजिए, हम सबको ध्यान लगाने के लिए अनुग्रह दीजिए प्यारे पिता। हम यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम से मांगते मिलकर कहें आमीन, हालेलुया। प्लीज बैठ जाए। प्यारो, लास्ट संडे बहुत ही अच्छा अनुभव परमेश्वर ने हम सबको दिया और फिर तीन दिन उपवास हमने किए। लास्ट संडे प्रभु ने हमें अभिषेक किया, बोलो अभिषेक किया, और वो बहुत ही अलौकिक और सामर्थ्य अनुभव था।
और हर एक को प्रभु ने अलग-अलग अनुभव दिए। कोई गिर गया, कोई को लगा जैसे इलेक्ट्रिसिटी उनके शरीर में बह रही हो, पावर बह रहा हो, सामर्थ बह रहा हो, जैसे रिचार्ज हो गए हो, है ना। अलग-अलग अनुभव सबको प्रभु ने दिए। किसी को शांति से भर दिया, किसी को आनंद से भर दिया। और कई लोग मुझे बता रहे थे जब हम यहाँ से अपनी जॉब पर जा रहे थे तब भी वो महसूस हम कर रहे थे पवित्र आत्मा की सामर्थ को। तब भी हम महसूस कर रहे थे कि अभी भी वो फ्लो, अभी भी वो सामर्थ बह रही है। हालेलुया। कुछ लोग यहाँ नहीं आ पा-, पाए, घर बैठे बैठे हमसे जुड़े थे, घर बैठे बैठे प्रभु की आत्मा ने उनको स्पर्श किया। प्रभु की आत्मा को कोई बांध नहीं सकता। हालेलुया। और वो था पवित्र आत्मा का अभिषेक, है ना। पवित्र आत्मा का अभिषेक, बोलिए अभिषेक। पवित्र आत्मा के अभिषेक के विषय में प्रभु के दास ने बहुत सारी बातें आपको सिखाई है, बताई है। अभिषेक, एनॉइंटिंग, उसका मतलब होता है to rub with oil, oil से मसा करना। पुराने समय में राजाओं को, चीजों को एनॉइंट किया जाता था और जब एनॉइंट किया जाता था, प्रभु का विशेष अनुग्रह, जैसे प्रभु का नेचर, प्रभु की एबिलिटी उनके अंदर उतर आती थी, प्रभु की सामर्थ्य उनके अंदर आ-, उतर आती थी। कुछ लोगों में प्रभु का ज्ञान उतर आता था, जिनकी जैसी जरूरत जब उनको एनॉइंट किया जाता था वो समय वैसे ही उनकी जरूरतों को पूरा किया जाता था। उनके जीवन में जो भी जरूरत रहती, कुछ लोग मंदिर परमेश्वर का भवन बना रहे थे, उनको ज्ञान की जरूरत होती थी। जब पवित्र आत्मा से अनॉइंट किया गया, प्रभु ने उनको ज्ञान दिया। किसी को राजा बनाया गया, उससे सामर्थ की जरूरत थी, जब उसको अनॉइंट किया गया उसको सामर्थ दी गई। जैसी जिनकी जरूरत, अनॉइंटिंग करते हुए, अभिषेक करते हुए उनकी जरूरतों को पवित्र आत्मा के द्वारा पूरा किया गया। हालेलुया। तो लास्ट संडे जो हुआ वो यही हुआ है। आपकी जैसी जरूरत रही होगी, आपके जीवन में जैसी जरूरत, वैसी सामर्थ को प्रभु ने आपके जीवन में बहता किया है। और वो बहुत ही प्रेशियस है, मूल्यवान है। बोलिए अभिषेक मूल्यवान है और मुझे उसे बनाए रखना है, उसको लेकर चलना है, उसको संभालना है। हालेलुया। क्योंकि अभिषेक आपको सामर्थ्य बनाता है। अभिषेक आप खुद जो नहीं कर सकते वो करने की एबिलिटी देता है, बल देता है, अनुग्रह देता है। हालेलुया।
और हम आपको बताना चाहते हैं, शैतान को ठंडे लोगों से कोई दिक्कत नहीं है। जो लोग ठंडे हैं, जिनके ऊपर पवित्र आत्मा का अभिषेक नहीं है, उनसे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो दिन परमेश्वर का अभिषेक आपके ऊपर उतरता है, उसकी रातों की नींद चली जाती है। शैतान वो दिन से बहुत ही परेशान रहेगा जब आप परमेश्वर के अभिषेक को पाकर आगे बढ़ते हो। हालेलुया। और इसलिए हो सकता है शैतान वो अभिषेक में आप ठंडे पड़ जाओ, वो अभिषेक को आप खो दो, वो अभिषेक के प्रति आप ध्यान न दो, वो अभिषेक को आप गवा दो, इसलिए आपको निराश करने के पूरे प्रयत्न करेगा। और आप में से कुछ लोगों ने फील किया होगा, लास्ट संडे के एक्सपीरियंस के बाद आपकी समस्याएं थोड़ी बढ़ गई होगी। किसी के घर में शांत माहौल था, अचानक से झगड़ा हो गया। कुछ लोग हंस रहे हैं। <laughs> कोई ठीक ठाक था, अचानक से बीमार हो गया। किसी के बिजनेस में समस्या आई तो किसी की जॉब में समस्या आई। आपका ये वीक हो सकता है स्ट्रगल वाला गया होगा। वो निशानी है जो आपको मिला है, वो मूल्यवान है। वो निशानी है जो प्रभु ने आपको दिया है, वो शैतान के पेट में दर्द करने वाला है। हालेलुया। और शैतान इसीलिए ठंडे लोगों के पीछे नहीं पड़ता, भले वो मसीह भी क्यों ना हो, उसको कोई परेशानी नहीं ठंडे लोगों से। लेकिन जब आपके ऊपर पवित्र आत्मा का अभिषेक उतर आता है, आग उतर आती है, वो आपके पीछे लग जाता है, क्योंकि वो जानता है ये मेरे लिए सरदर्द बनने वाला है, इसके जीवन में अब मेरा कुछ नहीं चलने वाला है। हालेलुया। तो हमें प्यारो समझना है कि शैतान ऐसे कुछ प्रश्नों को जीवन में ला लाकर आपको निराश न करे, डाइवर्ट न करे, अभिषेक जो पाया है उसके प्रति बेध्यान लापरवाह न करे। आप डिस्करेज ना हो जाओ कि मैंने संडे जबरदस्त अभिषेक पाया, सामर्थ पाई, अद्भुत अनुभव पाया, और जीवन में ये प्रश्न क्यों, ये बीमारी क्यों, ये झगड़े क्यों, ये शांति क्यों, ये निष्फलता क्यों?
मैंने तो अभिषेक को पाया तो मेरे जीवन में और जबरदस्त विजय आनी चाहिए, तो अचानक से कुछ माहौल थोड़ा बिगड़ा और ज्यादा तकलीफ क्यों आई? शैतान आपको निराश जरूर करेगा प्यारो, लेकिन आज हम सीखना चाहते हैं, हमें अपनी ऊपर की आग को, अभिषेक को बनाए रखना है, क्योंकि आगे जो आपके जीवन में अभिषेक के द्वारा प्रभु करेंगे वो अद्भुत है। हालेलुया। हाथों को उठाए और कहे, मुझे मेरे जीवन में अभिषेक को बनाए रखना है, आग को बनाए रखनी है। भले मैं भट्टी से होकर गुजरूं, भले समस्याओं से होकर गुजरूं, मैं अभिषेक के विषय में, बोलिए बोले ऊंची आवाज में, मैं अभिषेक के विषय में लापरवाह नहीं रहूंगा। पवित्र आत्मा की सामर्थ को जो मैंने पाई है, अभिषेक को जो मैंने पाया है, आग को जो मैंने पाया है, मैं बनाए रखूंगा। हालेलुया, हालेलुया। प्यारो, शैतान आपको मन में ये ख्याल लाएगा निराश करने के लिए, कितना अच्छा अनुभव मिला, अभिषेक किया गया, तो ये परिस्थिति क्यों, ये तकलीफ क्यों, ये बीमारी क्यों, ये प्रश्न क्यों? शैतान आपको कान में पूछेगा, आर यू रियली अनॉइंटेड? क्या सचमुच तुझे अभिषेक मिला था? सचमुच तेरा अभिषेक हुआ था? सचमुच प्रभु की सामर्थ उतरी थी? उतरी थी तो ये कुछ परिवर्तन क्यों नहीं दिख रहा? आपको वो मिसलीड करने का प्रयत्न करेगा, गुमराह करने का प्रयत्न करेगा। मुझे और आपको अविश्वास नहीं करना है। हाथ उठाकर कहिए, मैं अविश्वास नहीं करूंगा, शैतान को सफल नहीं होने दूंगा। हालेलुया। क्योंकि विजय आपका है प्यारो। आमीन। विजय आपका है। हालेलुया। यशायाह 59 निकालेगा, यशायाह 59 और उसकी 19 आयत। यशायाह 59 और 19। आए हम मिलकर पढ़े। तब पश्चिम की ओर लोग यहोवा के नाम का और पूर्व की ओर उसकी महिमा का भय मानेंगे। ध्यान से सुनिए, जिसको बाइबल में नहीं मिला यहां पर पढ़िए, सिर्फ रेफरेंस लिख लीजिए। जिनके पास बाइबल नहीं है, आप सबके पास अपना बाइबल होना जरूरी है। प्रभु का वचन कहता है, मेरे साथ साथ बोले, जब शत्रु, जब शत्रु महानद की नाई चढ़ाई करेंगे, तब यहोवा का आत्मा उसके विरुद्ध झंडा खड़ा करेगा। कौन सा झंडा? विजय का झंडा। हालेलुया। जब आपके विरुद्ध शत्रु चढ़ाई करे, आपको देखेंगे कि ये तो अभिषेक होगा है, इसके ऊपर अब प्रभु की सामर्थ्य उतर आई है, ये अब परिवर्तित हुआ है, सेम नहीं रहा, ये तो उपवास करने लगा है, ये तो दुआ करने लगा है, ये तो बाइबल पढ़ने लगा है। शैतान कुछ ना कुछ ऐसा करने का प्रयत्न करेगा ताकि वो आपको डिस्टर्ब करे, निराश करे, आपके विश्वास को तोड़े, आपके अभिषेक के ऊपर और जो आपने मूल्यवान सामर्थ्य को पाया उसके ऊपर क्वेश्चन करे। लेकिन प्रभु का वचन कहता है जब शत्रु महानद के समान चढ़ाई करेगा तब क्या होगा? वो अभिषेक जो आपका किया गया है, वो पवित्र आत्मा उसके विरुद्ध आपके लिए जय का झंडा खड़ा करे। हालेलुया। आपको कोई हानि नहीं होने वाली है। शैतान आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। आप जो वो नाटक हो रहे उसके ऊपर ध्यान मत दीजिए। आप जो आपको दिया गया है उसके ऊपर फोकस रहे, उसको बनाए रखिए, उसको आपको सींचना है अभिषेक को वचन से, दुआ से। हालेलुया। शैतान आपका ध्यान डाइवर्ट करेगा आपके प्रश्नों की ओर। अभिषेक से, सामर्थ्य से जो आपने पाई है, पवित्र आत्मा की आग जो पाई है, उससे आपका ध्यान उठाकर आपकी बीमारी की ओर ले जाएगा। आपके घर में जो झगड़े हो रहे हैं उसकी ओर ले जाएगा। आपकी परिस्थिति जो बिगड़ी हुई इसकी ओर ले जाएगा। जो माहौल बिगड़ा हुआ है बिजनेस में, नौकरी में जो चैलेंजेस है उसकी ओर ले जाएगा, क्योंकि वो जानता है इससे अभिषेक के विषय में लापरवाह करके ही मैं सफल हो सकता हूं। मुझे इसे अभिषेक को बनाए नहीं रहने देना। हालेलुया। शैतान जब ये करेगा, आपको क्या करना है? आपको आपका ध्यान उसकी ओर नहीं ले जाने देना, उसको सफल नहीं होने देना। बोले मैं शैतान को सफल नहीं होने दूंगा, मैं शैतान को सफल नहीं होने दूंगा। शैतान अभिषेक से, प्रभु की सामर्थ्य से, प्रभु की आग जो आपके ऊपर है, आग जो आप जला रहे हो, जलाना, जलाए रखना चाहते हो, वचन पढ़कर, दुआ करके, उपवास करके, संगति में आकर, शैतान उससे आपका ध्यान आपके प्रश्नों की ओर ले जाएगा। तेरे जीवन में कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा, उसके विषय में सोच। अरे दुआ, प्रार्थना, अभिषेक, आग बनाए रखना, वो तो सब होता रहेगा। सुसमाचार प्रचार करना, पहले अपने जीवन के विषय में तेरा इतना बड़ा प्रश्न है, प्रभु का वचन कहता है जब शत्रु महानद के समान चढ़ाई करेगा, महानद के समान मतलब बाढ़ देखिए, नदी में आने वाली बाढ़ को कुछ नहीं टिक पाता, बड़े बड़े लोहे के ब्रिज को भी वो खींच कर ले जाती है। प्रभु का वचन कहता है जब शैतान बड़ी ताकत से तुझ पर हमला करेगा, याद रखना तू अभिषिक्त है, याद रखना तू अभिषिक्त है। तेरे अंदर जो परमेश्वर की आत्मा है वो उसके सामने लड़ेगी। तेरे अंदर जो अभिषेक है वो तेरी सुरक्षा है, वो परमेश्वर की आत्मा तेरे लिए जय का झंडा गाड़ देगी। हालेलुया, हालेलुया। हमारा ध्यान प्रश्नों तक, प्रश्नों की ओर ले जाएगा शैतान, जीवन में जो चल रहा है उसकी ओर ले जाएगा। अभिषेक से हम कॉम्प्रोमाइज कर, अभिषेक के ऊपर हमारा ध्यान न रहे, अभिषेक को हम संभाले न रहे, इसलिए शैतान हमारा ध्यान डाइवर्ट करेगा। लेकिन अगर आपका ध्यान परमेश्वर ने दिए हुए अभिषेक के ऊपर है, आप उसको प्रिजर्व करते हो, संभालते हो, हर रोज दुआ करके प्रार्थना करके उसे बनाए रखते हो, वो आग को जलाए रखते हो, ये प्रॉमिस आपके लिए, भले बाढ़ के समान शैतान आपके ऊपर हमला करे, वो कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। हालेलुया। हाथों को उठाए और कहे मैं परमेश्वर से अभिषिक्त हूं। कहिए, कहिए प्यार ऊंची आवाज में, मैं परमेश्वर के द्वारा अभिषेक किया गया हूं, मैं परमेश्वर के द्वारा अभिषेक की गई हूं, और मेरे अंदर जो परमेश्वर की आत्मा है वो बाढ़ के समान भी शत्रु आएगा, उसके विरुद्ध मेरे लिए जय का झंडा गाड़ देगी। मैं मेरे प्रश्नों की ओर, चाहे बाहर जैसे ब-, बड़े क्यों ना हो, उसकी ओर ध्यान नहीं देना चाहता। मैं तो मेरे अभिषेक की ओर ध्यान देना चाहता हूं। मैं तो पवित्र आत्मा का काम जो मेरे अंदर हुआ है उसकी ओर ध्यान देना चाहता हूं। आमीन, हालेलुया। आपको आग को जलते रखना है, बाकी सब प्रभु का आत्मा संभाल लेगा। कुछ लोग इस ट्रैप में फंस जाते हैं। अभिषेक अद्भुत अनुभव था, लेकिन क्या करूं, अब इतने सारे प्रश्न हैं, सिर पर हाथ देकर बैठे रहते, क्या करूंगा क्या करूंगा, दुआ करने का मन नहीं करता, उपवास करे तीन दिन दो दिन, अब वो जो उत्साह था वो मर मिटा है। अब संगति में जाने के लिए थोड़ा ताकत लगानी पड़ती है, उत्साह नहीं रहा।
बाइबल पढ़ने में मूड नहीं आ रहा, क्योंकि जब बाइबल पढ़ता हूं वो मुझे ख्याल आते तेरे जीवन में इतना बड़ा पहाड़ है, शत्रु ये महानद के समान आए, रेल आए, ये क्या होगा, ये रेल कहीं तुझे बहाना ले जाए। जब बाइबल पढ़ता हूं तब मेरे मन में ये सब चलता है। कई लोग ये ट्रैप में फंस जाते हैं प्यारो, वे जानते नहीं ये ट्रैप, ये, ये जो शैतान ने आपके लिए सकंजा कसा, ये यही कारण से है कि आपका ध्यान अभिषेक के ऊपर से उठाकर आपके प्रश्नों के ऊपर ले जाए। अभिषेक के विषय में आप लापरवाह रहो, वो आग बुझ जाए और वो सफल हो जाए। आपके हाथ में आपको क्या सोचना, आपके हाथ में आपका फोकस कहां पर रखना, अभिषेक को प्रिजर्व करने के लिए। और रोज भले जो भी हो, शत्रु रेल के समान आए, नद के समान आए, बाढ़ के समान आए, अटैक करे, जो भी नाटक होता रहे, मैं तो मेरे अभिषेक को, फायर को, आग को संभाले रहूंगा। हर रोज दुआ करूंगा, हर रोज मैं उपवास करूंगा, हर रोज प्रभु के चरणों में बैठूंगा। जो भी करना पड़े मैं वो अभिषेक को बनाए रखने के लिए करूंगा। शत्रु को सफल नहीं होने दूंगा, मेरा ध्यान वहां नहीं ले जाऊंगा। आमीन, आमीन। अगर ये आपने किया प्यारो, शत्रु की हार पक्की है, बीमारी की हार पक्की है, कर्जे की हार पक्की है। शैतान आपके जीवन में काम नहीं कर पाएगा, क्योंकि वो अभिषेक आपकी सुरक्षा है। वो परमेश्वर का आत्मा आपके बदले लड़ेगा और विजय का झंडा आपके लिए गाड़ेगा। आपके हाथ में दो, दो ऑप्शन है, या तो उस अभिषेक को संभाले रखो, उसे प्रिजर्व करो, उसे पोसो, सींचो, दुआ करके, उपवास करके, वचन पढ़ के, संगति में बैठे रहकर उसे संभालो अभिषेक को, और प्रभु आपको संभाले। या फिर आप अपने प्रश्नों को संभालने के लिए वो अभिषेक के, अभिषेक में कॉम्प्रोमाइज कर लो। चलेगी आज दुआ नहीं करा, बहुत टेंशन है। आप अभिषेक में कॉम्प्रोमाइज करो और अपने प्रश्नों के लिए आप खुद लड़ो और हार को देखोगे, वो मेरी गारंटी है। दो ऑप्शन है आपके आगे, आपको चुनना है मैं क्या करूं, अभिषेक को संभालूं या शैतान जो मुझे डाइवर्ट कर रहा है उसकी ओर डाइवर्ट होकर चिंता में डूबकर प्रश्नों की ओर देखकर बाढ़ के समान शत्रु हो, बाढ़ के समान शत्रु आ गया, डर के मारे कॉम्प्रोमाइज करके, टेंशन के मारे कॉम्प्रोमाइज करके अभिषेक को गवा दो। आपके हाथ में है, आपको क्या करना। अगर आपने सही चुनाव किया, अभिषेक को संभाले रखना, प्रभु की आग को बनाए रखना, वो आपकी प्रायोरिटी है। ये वचन आपके लिए, यहोवा का आत्मा आपके विरुद्ध, आपके लिए जय का झंडा खड़ा करेगा, आपके विरुद्ध शत्रु सफल ना हो पाएगा। आमीन, आमीन, हालेलुया। यशायाह दस खोलिए आप, यशायाह दसवां अध्याय, चौबीसवीं आयत, यशायाह दस और चौबीस। इसलिए प्रभु सेनाओं का यहोवा यों कहता है, हे सिय्योन में रहने वाली मेरी प्रजा, आसुर से मत डर, चाहे वह सोटे से तुझे मारे और मिस्र के समान तेरे ऊपर छड़ी उठाए। प्रभु कहता है, सेनाओं का यहोवा यों कहता है, हे सिय्योन में रहने वाली मेरी प्रजा, आप सबके लिए, आप सबके लिए प्रभु क्या कहता है, सिय्योन में रहने वाली मेरी प्रजा, आसुर से मत डर, अपनी चैलेंजेस से मत डरिए, आपके सामने जो शत्रु खड़ा है उससे मत डरिए। हालेलुया। प्रभु कहता है, चाहे वह सोटे से तुझे मारे, मिस्र के समान तेरे ऊपर छड़ी उठाए। प्रभु शैतान परेशान कर रहा है, जब से अभिषेक किया गया, जब से वो अद्भुत अनुभव मैंने किया, बहुत अटैक हो रहे हैं। प्रभु का वचन कहता है, जब तुझे सोटी से मारा जाए, छड़े से मारा जाए, डरना मत, क्योंकि अब थोड़ी ही देर है कि मैं मेरी जलन और क्रोध उनका सत्यानाश करके शांत होगा। हालेलुया। क्योंकि अब थोड़ी ही देर है कि मेरी जलन और क्रोध उनका सत्यानाश करके शांत होगा। प्रभु अपनी जलन को भड़काएगा आपके शत्रुओं के विरुद्ध। प्रभु कहता है थोड़ी देर है, वेट कर, बनी रहे मुझमें, वो आग को जलाए रख, वो अभिषेक को बनाए रख, थोड़ी देर है, मैं मेरी जलन से उसका सत्यानाश कर दूंगा। हालेलुया, हालेलुया। हाथ उठा कर कहे, मेरे शत्रु का सत्यानाश होने वाला है, मेरी बीमारी का सत्यानाश होने वाला है, मेरे कर्जे का सत्यानाश होने वाला है, हर एक दुष्ट आत्मा जो मेरे पीछे पड़ी है उनका सत्यानाश होने वाला है। हालेलुया। थोड़ी देर में, क्यों थोड़ी देर, तुरंत नहीं? प्रभु देखना चाहता है मेरा बेटा, मेरी बेटी क्या जो अभिषेक उससे मिला है उससे बनाए रखती है, विश्वास में बनी रहती है, वो उसकी दृष्टि में मूल्यवान है या नहीं, उसको संभाले रखता है या नहीं। हालेलुया। बस आप दिखा दो प्रभु को कि प्रभु मैं विश्वास योग्य बना रहूंगा, चाहे कुछ भी उथल पाथल हो जाए, मैं अभिषेक को संभाले रहूंगा, मैं वो आग को जलती रखूंगा। थोड़ी ही देर में प्रभु उसकी जलन भड़का कर आपके शत्रु का सत्यानाश करेंगे। आमीन। हालेलुया।
छब्बीस सेनाओं का यहोवा उसके विरुद्ध कोड़ा उठाकर उसको ऐसा मारेगा जैसे उसने ओरेब नामक चट्टान पर मिद्यानियों को मारा, और जैसा उसने मिस्रियों के विरुद्ध समुद्र पर लाठी बढ़ाई वैसा ही उसकी ओर भी बढ़ाएगा। उस समय ऐसा होगा कि उसका बोझ तेरे कंधे पर से और उसका जुआ तेरी गर्दन पर से उठा लिया जाएगा। और बोले अभिषेक, ऊंची आवाज में, और अभिषेक के कारण वह जुआ, वह जुआ तोड़ डाला जाएगा। जुआ मतलब किसे बोलते हैं पता है? बैल के ऊपर आपने देखा है, बैल के ऊपर जो कंधों पर उसके होता है नहीं, वो, वो बैल के ऊपर जो होता है वो बोलते हैं जुआ। पहले के जमाने में जब गुलाम रहते थे, गुलाम को ऐसे कंधे से बड़ा बोझ उनके ऊपर लाद कर बांधा जाता था। प्रभु कहता है तेरा बोझ तेरे पर से तोड़ दिया जाएगा। किसके द्वारा? किसके द्वारा? किसके द्वारा? अभिषेक के द्वारा। प्रभु कहता है अभिषेक के कारण वह जुआ तोड़ डाला जाएगा। शैतान जानता है अभिषेक आपको रिहा कर सकता है। शैतान जानता है अभिषेक आपके जीवन में परिवर्तन ला सकता है। आपके हर एक बोझ, अगर आप अभिषेक नहीं हो, भले आप मसीही हो, आपके बोझ वहां के वहां रहेंगे, लेकिन जो दिन आप अभिषेक में बढ़ने लगे वो दिन से आपके ऊपर के जुए को तोड़ना शुरू कर देगा प्रभु। और शैतान जानता है अभिषेक ही है जो जुए को तोड़ सकता है, और इसीलिए वो अभिषेक में आपको कॉम्प्रोमाइज करवाता है, इसीलिए वो प्रयत्न करता है आप अभिषेक को खो डालो, इसीलिए वो प्रयत्न करता है आप, आप आपके जीवन से आग बुझ जाए पवित्र आत्मा की, कि वो जानता है अभिषेक है जो जुए को तोड़ सकता है। हालेलुया। आपके हाथ में वो अभिषेक को बनाए रखना या नहीं, अभिषेक के बगैर आप जुए के तले रहोगे। कई बोझ ऐसे हैं, चाहे आप कुछ भी कर लो, आपके जीवन से कभी दूर नहीं होंगे। आप रोते ही रहोगे जीवन भर, आप कभी ऊपर नहीं आ पाओगे, वो बोझ तले लदे रहोगे, क्योंकि आप प्रभु यीशु के पीछे तो चल रहे हो, लेकिन वो अभिषेक जो आपके ऊपर होना चाहिए वो अभिषेक नहीं है। वो अभिषेक को आपने बनाए नहीं रखा, बरकरार नहीं रखा, गवा दिया, समाधान करके, दुआ बंद करके, बाइबल पढ़ना बंद करके, संगति में नहीं जाकर, प्रभु के चरणों में नहीं बैठकर वो अभिषेक को आपने गवा दिया। इसलिए आप जुए के तले रहोगे, बोझ के तले रहोगे। और शैतान यही चाहता है अभिषेक को खो डालो, बाकी सब कुछ पालो।
आपके हाथों में मैं क्या करूं? मैं अभिषेक को बनाए रखूं जो मेरे जीवन में फ्रीडम लाता है, रिहाई लाता है। यहां पर जो वचन मूल हिब्रू भाषा में अभिषेक के कारण वह जुआ तोड़ डाला जाएगा, तोड़ ज-, डाला जाएगा, उसकी जगह डिस्ट्रॉय किया जाएगा, मतलब पूरा पूरा खत्म हो जाएगा। हालेलुया। प्रभु पचास परसेंट चंगाई नहीं देना चाहते हैं। प्रभु थोड़ा बहुत कर्जा दूर करना नहीं चाहते हैं। प्रभु आपके जीवन से थोड़े बोझ उठाना नहीं चाहते, थोड़ा आपके प्रश्नों से बाहर लाकर बीच रास्ते में आपको लटकाना नहीं चाहते। प्रभु आपके जीवन के हर बोझ को, हर जुए को एकदम खत्म करना चाहता है, एकदम खत्म करना चाहता है। और वो अभिषेक से होगा प्यारो, वो अभिषेक से होगा। हाथ उठाए और कहे प्रभु मुझे वो अभिषेक को बनाए रखना है। कहे प्रभु मैं कुछ भी कीमत चुकाऊं, लेकिन वो अभिषेक जो तूने मुझ पर रखा है उससे मैं कम नहीं होने दूंगा, उससे मैं गवाऊंगा नहीं और उसमें बढ़ूंगा, क्योंकि अभिषेक है जो जुए से मुझे आजाद कर सकता है, बोझ से मुझे रिहा कर सकता है। अभिषेक के बगैर मैं गुलाम ही रहूंगा। मुझे अभिषेक जरूरी है प्रभु, सबसे मूल्यवान मेरे लिए तेरी आत्मा का अभिषेक है। हालेलुया, ओ हालेलुया। अभिषेक को प्रिजर्व करिए प्यारो, आग को जलाए रखिए। जब मैं कुछ प्रभु के दासों के वीडियोस को देख रहा था एक डेढ़ साल पहले, फिर से प्रभु की आत्मा ने मुझे स्ट्राइक किया। मैं देख रहा था वे जब हाथ रख रहे थे, प्रभु की आत्मा सामर्थ के साथ उतर रही थी, और मैं जो लोगों को पवित्र आत्मा का स्पर्श हो रहा था, मैं देख रहा था पवित्र आत्मा उन्हें छू रही है, वह पश्चाताप कर रहे हैं, उनके जीवन बदल रहे हैं, जुए को तोड़ा जा रहा है। और जब मैं प्रभु से कह रहा था प्रभु और अभिषेक मुझे चाहिए, प्रभु ने एक डेढ़ दो साल पहले मुझसे बात करना शुरू किया और वो एक घटना प्रभु ने मुझे याद दिलाई जो मैं कंप्लीटली भूल गया था। प्रभु ने मुझे याद दिलाया आज से करीबन बारह पंद्रह साल पहले, भरूच ऐसी कोई जगह पर, शायद पास्टर अमित भाई को याद होगा, हम एक ऐसे चर्च में गए थे जो ट्रेडिशनल चर्च है, मतलब वहाँ ये सब बातों में कोई नहीं मानता, पवित्र आत्मा, उसका सामर्थ, उसकी, उसका अभिषेक। और वो दिन मुझे आज, आज एकदम याद है, जब मैं डेढ़ दो साल पहले ये बात प्रभु से मांग रहा था, प्रभु मुझे भी ये अभिषेक चाहिए, क्योंकि हमारी भेड़ों को जरूरत है, हमारे चर्च को जरूरत है, हमारे शहर को जरूरत है। प्रभु ने मुझे वो दिन याद दिलाया, शायद भरूच या ऐसी कोई जगह, वहाँ एक ट्रेडिशनल चर्च में प्रभु हमें ले गए थे। और जब दुआ करी गई। शुरुआत वर्शिप का था, समय वचन का था और फिर आखिरी समय दुआ का था। और पासवान वो दिन सब कुछ हमें सौंप कर निकल गए थे। वो हमें अच्छे से जानते थे क्योंकि जब यहाँ पर वे थे हम उनके साथ काम किए हुए थे। तो वो कहीं बाहर जाना था तो वो निकल गए थे। लेकिन जब आखिरी समय दुआ का था, वो दिन परमेश्वर की आत्मा ने मुझे याद दिलाया और कहा, तू याद कर वो दिन क्या हुआ था। और जब मुझे याद आया तब मेरी आंखें खुली की खुली रह गई। प्रभु ने मुझे बताया कि वो दिन ही तुझे मैंने अभिषेक दिया था जो तू आज मांग रहा है। वो दिन क्या हुआ था वो फिर प्रभु ने मुझे याद दिलाया। कोई एक्सपेक्टेशन के बगैर लोग आ रहे थे और एक साथ ट्रेडिशनल चर्च जहाँ ये बातों में कोई बिलीव नहीं कर रहे। और जब हाथ रखकर प्रभु के दास हम सब उनके लिए दुआ कर रहे थे, धड़ाम धड़ाम गिरते जा रहे थे, प्रभु की आत्मा उनके ऊपर उतरती जा रही थी। एक सिंगल व्यक्ति ऐसी बाकी नहीं रही थी वो दिन। कई कई लोग तो दूर खड़े होते और प्रभु की आत्मा सामर्थ्य उनको अभिषेक करती उतर आती और वहीं पर गिर जाते और एकदम से लोग आने लगे, उनके लिए दुआ करते गए, जितने आए जितने आए सबको पवित्र आत्मा ने स्पर्श किया, धड़ाम से वो गिर जाते, प्रभु की आत्मा उतर आती। और वो दिन प्रभु ने याद करके मुझे बताया, याद करवा कर मुझे बताया, वो दिन ही अभिषेक को दिया गया था, आज नहीं है तो तुझे सोचना है क्यों नहीं है, तुझे सोचना है क्यों नहीं है। और मैं फिर से मांगने लगा, प्रभु तू मुझे बता, तू मेरी अगुवाई कर प्रभु। वो प्रेशियस अभिषेक को जो आज से सालों पहले ऑलरेडी दे दिया था, कहीं पर मैं उसे प्रिजर्व नहीं कर पाया, प्रभु तू मेरी अगुवाई कर। फिर से वो अभिषेक हमें चाहिए प्रभु, क्योंकि हमारी कलीसिया को जरूरत है, मुझे जरूरत है, हमारे देश शहर को जरूरत है वो आग की। डेढ़ साल पहले से मैं मांगने लगा, रोने लगा, उपवास करने लगा। मेरी एक ही भूख थी, अभिषेक, एक ही प्यास थी, अभिषेक। मैं ढूंढने लगा वचन से मुझे क्या करना है। वो जो अभिषेक ऑलरेडी प्रभु ने मुझे किया है वो आज वो इंटेंसिटी के साथ क्यों काम नहीं कर रहा। और प्रभु ने अनुग्रह दिया कि मैं फिर से इतने सालों के बाद लास्ट संडे उसे फिर से महसूस कर पाया। हालेलुया। क्योंकि मैं लाग लगा डेढ़ साल दो साल से उसके पीछे दौड़ रहा हूं, एक ही भूख और प्यास के साथ। प्रभु रिस्टोर कर वो अभिषेक में।
मुझे कोई और भूख नहीं है, मैं और कुछ बातें नहीं मांगता। उपवास के साथ जब बैठता हूँ, प्रभु तेरा अभिषेक मुझे और चाहिए, तेरी आग मुझ में बनी रहे, चाहे कुछ भी उथल पाथल होती रहे, मेरे लिए सबसे मूल्यवान तेरा अभिषेक है। मैं उसे फिर से और इंटेंसिटी के साथ और ज्यादा पाना और चाहना और ज्यादा उसमें बढ़ना चाहता हूं। और प्रभु ने मुझे दिया, और ये तो शुरुआत है, और प्रभु आगे ले जाएंगे उसके अनुग्रह से। हालेलुया। लेकिन पवित्र आत्मा ने मुझे कहा, तूने जो डिसीजन लिए होंगे, तूने जो प्रेशियस अभिषेक तुझे मिला, उससे ज्यादा और कोई चीजों को कर महत्व दिया होगा, उससे संभालने में तू कहीं पर निष्फल रहा होगा, वो तुझे सुधारना है। मैंने सुधारना शुरू किया और मैं फिर से वो आग को महसूस कर रहा हूँ प्यारो, और भी फिर से वो अभिषेक को काम करते हुए देख रहा हूँ, और, और भी मैं देखूंगा। ये मेरी जर्नी है। आप अपनी जर्नी में कहाँ हो? आप अपनी जर्नी में कहाँ हो? बारह पंद्रह साल पहले घटी हुई घटना को प्रभु ने मुझे याद दिलाकर कहा, ऑलरेडी मैंने तुझे अभिषेक कर दिया था। मुझे दुख भी हुआ कि ये बारह पंद्रह साल मैंने गवाए हैं। हाँ, मैंने जरूर अभिषेक से भरकर कामों को देखा है, लेकिन वो इंटेंसिटी के साथ अगर प्रभु का आत्मा काम करता रहता तो और भी अधिक बड़े कामों को मैं देख पाता। लेकिन प्रभु ने अनुग्रह करके फिर से मुझे गंभीर बनाया, फिर से वो भूख और प्यास मुझ में रखी और मुझे बताया अभिषेक के बगैर कुछ भी नहीं। आपके लिए क्या मूल्यवान है प्यारो? आप कौन सी मंजीरा दिन रात बजाते हो? उपवास के साथ बैठते हो तब आपकी भूख क्या होती है, प्यास क्या होती है? मैं कहता हूं सिर्फ अभिषेक की प्यास बनाए रखो, अभिषेक को बरकरार रखो, प्रभु की आत्मा की आग को जलाए रखो, बाकी कुछ फिक्र आपको करनी नहीं पड़ेगी। आप रोने वाले विश्वासी नहीं बनोगे, आप विजयवंत विश्वासी बनोगे। हालेलुया। क्योंकि अभिषेक है जो हर जुए को तोड़ डालता है। हालेलुया। और शैतान इसी विषय में आपको लापरवाह बनाएगा कि आप सब कुछ पालो, सबके पीछे दौड़ो, अभिषेक के पीछे मत दौड़ना। जो दिन आप अभिषेक के लिए दौड़ोगे, प्रभु की आग को जलाए रखने के लिए अपने आप को उसके पीछे लगा दोगे, उसकी नींद उड़ जाती है, वो आपके पीछे लग जाता है। लेकिन आपको डटे रहना है, आपको वो भूख और प्यास से प्रभु को हमेशा कहते रहना है, प्रभु तेरा अभिषेक मुझे चाहिए, वो बरकरार रहे, मैं उससे खोना नहीं चाहता। वो आग पवित्र आत्मा की जलती रहे। हालेलुया। दूसरा सैमुअल पांच और सत्रह में पढ़े।
दूसरा शमूएल पांच और सत्रह। ओके, जब पलिश्तियों ने यह सुना कि इज़राइल का राजा होने के लिए दाऊद का अभिषेक हुआ है, पलिश्ती मतलब दाऊद राजा के शत्रु थे। सुन रहे हो ना आप? पलिश्ती कौन थे? दाऊद राजा के शत्रु। अब जब शत्रु को पता चला, क्या पता चला? दाऊद का अभिषेक हुआ है। तब क्या हुआ? तब पलिश्ती दाऊद की खोज में निकले। यह सुनकर दाऊद गढ़ में चला गया। सुनिए प्यारो, शत्रु को जैसे पता चलता है दाऊद का क्या हुआ है, अभिषेक, वैसे ही वो शत्रु एक्टिव हो जाता है, उसके पीछे लगता है। शत्रु को सबसे ज्यादा परेशानी आपके अभिषेक से है। आप आग में पवित्र आत्मा की जलते रहो, वो आग को बनाए रखो, वो ही उसकी सबसे बड़ी परेशानी। जैसे पता चलता है कि दाऊद का अभिषेक हुआ है, शत्रु खड़ा हो, वो दाऊद का अभिषेक हो गया, हम बैठे नहीं रह सकते। आपके विरुद्ध भी शैतान कुछ ऐसा ही करेगा प्यारो। ओ ये तो चर्च में गया, अभिषेक पाकर आया है, अब तो ये दुआ करने लगा, ये तो बाइबल पढ़ने लगा, वो आग को, वो अभिषेक को बनाए रखता है। ये सबसे बड़ी परेशानी हो सकता है हमारे लिए। वो एक्टिवेट हो जाएगा, लेकिन हमें डरना नहीं है। हालेलुया। दाऊद कहाँ गया? गढ़ में चला गया। और गढ़ में जाकर क्या करता है? उन्नीस में आयत, तब दाऊद ने यहोवा से पूछा, क्या मैं पलिश्तियों पर चढ़ाई करूं? क्या तू मुन-, तूने मेरे हाथ कर देगा? यहोवा ने दाऊद से कहा, चढ़ाई कर, मैं निश्चय पलिश्तियों को तेरे हाथ कर दूंगा। ओ रिबारीना माखारा लाबा शे, हालेलुया। प्रभु का दास जब अभिषिक्त हुआ, शत्रु एक्टिवेट हो जाता है और उसके पीछे लगता है। दाऊद सबसे पहले परमेश्वर के चरणों में जाता है। हालेलुया।
आपके अभिषेक को देख शैतान जब परेशान हो, आपके विरुद्ध कोई भी कुयुक्ति करे, आपको सबसे पहले दौड़कर प्रभु के चरणों में जाना है। आपके घर में माहौल बिगड़े, चाहे कोई बीमार हो, चाहे जॉब में परेशानी हो, चाहे बिजनेस में कोई स्ट्रगल हो, चाहे हस्बैंड वाइफ के बीच अचानक से कुछ हो जाए, याद रखना ये शैतान को जो पेट में दर्द हो रहा है उसका परिणाम है। और जब आपके ऊपर के अभिषेक को देखकर शत्रु परेशान होकर आपके पीछे पड़े, रोना धोना नहीं, डरना नहीं, प्रभु के चरणों में जाना, प्रभु से कहना प्रभु मैं क्या करूं, और प्रभु आपको विजय दिलाएगा आपके शत्रु के ऊपर। प्रभु ने कहा चढ़ाई कर, हमला कर। प्रभु कहेगा उपवास कर, दुआ कर, ये मेरा वचन का दावा कर, तोड़ दे उससे। हालेलुया। और आप जब ये करोगे आप विजय को देखोगे प्यारो। प्रभु आपको बताएगा कैसे चढ़ाई करनी है, प्रभु आपको बताएगा कैसे विजय पाना है शत्रु के ऊपर। शत्रु को चढ़ाई करता देख डरना नहीं, कांपना नहीं, आप अभिषिक्त हो, आप अभिषिक्त हो प्यारो। और वो अभिषेक छोटा मोटा नहीं है, पवित्र आत्मा का वो अभिषेक है। परमेश्वर का नेचर एबिलिटी आपके अंदर इंपार्ट करे गए हैं, डाले गए हैं, उसकी ताकत, उसकी सामर्थ आपके अंदर डाले गए वो अभिषेक के द्वारा। अभिषेक होकर आप और मैं कैसे रो सकते हैं, डर सकते हैं? हमें खड़ा होना है जब अभिषेक के विरुद्ध शत्रु चढ़ाई करे तब प्रभु के चरणों में जाना है, दुआ करनी है, प्रभु मैं क्या करूं? प्रभु बताएगा तू ऐसे चढ़ाई कर, ऐसे दुआ कर, ये वचन का दावा कर, इतने दिन उपवास कर, ये मेरे दास के पास जा। हालेलुया। प्रभु जब आपको बताए और आप एक्शन लेते हो तब क्या होगा? प्रभु कहता है उन्नीसवें आयत में, तब दाऊद ने यहोवा से पूछा, क्या मैं पलिश्तियों पर चढ़ाई करूं? क्या तू उन्हें मेरे हाथ कर देगा? यहोवा ने दाऊद से कहा, चढ़ाई कर, क्योंकि मैं निश्चय पलिश्तियों को तेरे हाथ कर दूंगा। तब दाऊद बाल परासीम को गया और दाऊद ने उन्हें वहीं मारा। तब उसने कहा, यहोवा मेरे सामने होकर मेरे शत्रु पर जल की धारा समान टूट पड़ा है। हालेलुया। जब आप फाइट करोगे, जब अभिषिक्त होने के नाते आप शत्रु से लड़ोगे, रोने धोने नहीं, वो प्रभु के दास को फोन करूं क्या होगा अब, आप खुद प्रभु के चरणों में बैठकर लड़ाई करोगे, उपवास के साथ, प्रार्थना के साथ। प्रभु का वचन कहता है, प्रभु ने क्या किया? मेरे शत्रु पर जल की धारा के समान टूट पड़ा। प्रभु आपके शत्रुओं के ऊपर टूट पड़ेगा। हालेलुया। उसे भागने का अवसर नहीं मिलेगा। दूसरी बार वो सोचेगा इसको नहीं छूना हो। दूसरे दो दुष्ट आत्माओं को इस, इससे दूर ही रहना। इसको छूने के लिए अटैक किया तो प्रभु हम पर टूट पड़े, प्रभु की आग उतर आई। हालेलुया, हालेलुया। और सब वे वहां से भाग गए। बाईसवीं आयत में फिर दूसरी बार पलिश्ती चढ़ाई करके रफाइम नामक तराई में फैल गए। एक बार चढ़ाई करी, प्रभु टूट पड़े, बेर बिखेर कर दिया, छाल नहीं छोड़ रहे। क्यों? क्योंकि वो अभिषिक्त है। उसके पीछे लगे रहो, वो दुआ करना बंद कर दे, कुछ भी करके लगे रहो, प्रश्न उनके जीवन में खड़े करो, झगड़ा करवाओ, जॉब में उसके बॉस को उसके विरुद्ध खड़ा कर दो, कुछ भी करो, इसके विरुद्ध अटैक करते हो। दूसरी बार अटैक किया, क्यों? क्योंकि ये अभिषिक्त हो गया है, ये हमारे लिए डेंजर है। अब जब आप अभिषिक्त हो जाते हो, आप शैतान के लिए खतरा बन जाते हो। पहले वो आपके लिए खतरा था, अब आप उसके लिए खतरा हो। हालेलुया। और इसलिए वो फिर से अटैक करता है, फिर से कहता है कि चलिए हम हमला करें, वो अभिषिक्त हो गया है। तेईसवीं आयत, जब दाऊद ने यहोवा से पूछा तब उसने कहा, चढ़ाई न कर, उनके पीछे से घूमकर तूत वृक्षों के सामने से उन पर छापा मार। दूसरी बात प्रभु, प्रभु से कुछ अलग ही बताता है, लेकिन देखिए दाऊद अभिषिक्त होकर क्या करता है, प्रभु को पूछता है। बोले मैं पूछूंगा प्रभु से, मैं दुआ करूंगा, मैं प्रभु की अगुवाई मांगूंगा, प्रभु की आत्मा मुझे जो कहे वो मैं करूंगा, ताकि मैं विजयवंत हो जाऊं। हालेलुया। दाऊद फिर से पूछता है, प्रभु मैं क्या करूं? प्रभु कहता है अब चढ़ाई मत करना, छुप कर छापा मार। क्यों? चौबीसवीं आयत, और जब तूत वृक्षों की फुनगियों में से सेना के चलने की सी आहट तुझे सुनाई पड़े, तब यह जानकर फुर्ती करना कि यहोवा पलिश्ती की सेना के, सेना को मारने को मेरे आगे अभी पधारा है। हालेलुया। प्रभु ने कहा ये बार तुझे चढ़ाई नहीं करनी है, ये बार मैं लड़ूंगा। उन्होंने दूसरी बार तुझ पर हमला किया है, दूसरी बार उन्होंने जरूरत की है, दूसरी बार उन्होंने हिम्मत करी है, अब मैं उनकी हिम्मत को तोड़ूंगा। पहली बार तू लड़ा, अब तू बीच में सट जा, मैं तेरे लिए लड़ूंगा। हालेलुया। प्रभु ने कहा अब तुझे नहीं लड़ना है, तुझे सिर्फ रेडी रहना है। जब वृक्षों की फुनगियों में से सेना के चलने की सी आहट तुझे सुनाई पड़े, प्रभु कहता है तुझे आहट सुनाई देगी। कैसी आहट? सेना के चलने की। वो तेरी सेना नहीं होगी, वो मेरी सेना होगी। हालेलुया। क्योंकि तेरे विरुद्ध शत्रु खड़ा हुआ है, मैं चलाऊंगा नहीं। हालेलुया। प्रभु कहता है जब सेना की आहट सुनाई दे तब फुर्ती करना। क्यों? कि यहोवा पलिश्ती की सेना के, सेना के मारने को मेरे आगे भी पधारा है। मैं तेरे शत्रु को मारने के लिए बैटल ग्राउंड में पधारूंगा, उतर आऊंगा। तुझे आहट सुनाई देगी मेरे, जान लेना कि वो मैं हूं, तेरे लिए लड़ने को आया हूं। हालेलुया। अगर आप आपकी लड़ाइयों में भी आग को बनाए रखते हो, अभिषेक को बनाए रखते हो, प्रभु को छोड़ते नहीं, दुआ नहीं छोड़ते, उपवास नहीं छोड़ते, संगति नहीं छोड़ते, विश्वास कमजोर नहीं होने देते, आप भी लड़ोगे। और जब आपको लगेगा कि और कठिन युद्ध है, परमेश्वर खुद आपके लिए युद्ध के ग्राउंड में उतर आएगा, आपके लिए वो लड़ेगा। हालेलुया। वो अपने अभिषेक को किसी को छूने नहीं देता। हालेलुया। भजन संहिता 89 आप निकाले, आखिरी एक दो आयत पढ़कर बाकी का फिर हम कभी सीखेंगे। भजन संहिता उसका अध्याय 89 और उसकी 20वीं आयत। मैंने अपने दास दाऊद को लेकर अपने पवित्र तेज से उसका अभिषेक किया है। प्रभु कहता है मैंने अपने दास को अभिषेक किया है। और अब प्रभु कहता है मेरा हाथ उसके साथ बना रहेगा, मेरी भुजा उसे दृढ़ रखेगी, शत्रु उसे तंग करने न पाएगा और न कुटिल उसको दुख देने पाएगा। हालेलुया। मैं उसके शत्रु को उसके सामने से नष्ट कर दूंगा और उसके बैरियों पर विपत्ति डालूंगा। ये अभिषिक्तों का वारसा है प्यारो। हालेलुया। यह अभिषिक्त लोगों की ब्लेसिंग है। ये उस परमेश्वर का हाथ जिसने आपको अभिषेक किया आपके ऊपर रहता है, वो आपके शत्रुओं को आपके विरुद्ध सफल नहीं होने देगा। डरिए मत, रोइए मत, गिड़गिड़ाए मत, ओ प्रभु दया कर, मैं क्या हो गया। अरे आप अभिषिक्त हो, खुद को पहचाने, खुद की आइडेंटिटी को अपने आप को बताए रख-, बताते रहिए, मैं अभिषिक्त हूं, मेरे विरुद्ध प्रभु शत्रु को सफल नहीं होने देगा। हालेलुया।
प्रभु का वचन कहता है मेरा हाथ उस पर बना रहेगा, मेरी भुजा उसे दृढ़ रखेगी। प्रभु की भुजा आपको दृढ़ रखेगी क्योंकि आप अभिषिक्त हो। प्रभु का हाथ आपके ऊपर बना रहेगा क्योंकि आप अभिषिक्त हो। शत्रु आपको तंग नहीं कर पाएगा। अगर विश्वास करते हो तो कहिए आमीन। शत्रु आपको तंग नहीं कर पाएगा और उसके बैरियों पर प्रभु कहता है मैं विपत्ति डालूंगा। हालेलुया। ये आपका वारसा है प्यारो, ये आपकी मिरास है। प्रभु अभिषेक को संभालता है प्यारो। प्रभु अभिषिक्त लोगों को बनाए रखता है। बाकी की बातों को फिर हम कभी सीखेंगे। जब आपने कुश्ती अगर देखी हो, दो पहलवान आपस में कुश्ती करते हैं, वो एक ट्रिक अपनाते हैं। क्या करते हैं वो पता है? उनका जो मेंटर होता है, उनका ट्रेनर होता है, उनकी बाजुओं पर, शरीर पर तेल मल देता है। देखा है ना? तेल मल देता है, बराबर तेल। क्यों? शत्रुओं के हाथ का शिकार ना हो जाए। सामने वाला वो पकड़ने जाता है, वो हाथ में ही नहीं आ रहा है, हाथ में ही नहीं आ रहा, हाथ में ही नहीं आ रहा है। आप शैतान के हाथ में नहीं आओगे। अपने सामने पर खड़े हो जाइए, कहिए मैं शैतान के हाथ में नहीं आने वाला कि मुझ पर तेल मला गया है, मैं अभिषिक्त हूं, मुझ पर तेल है पवित्र आत्मा का, शैतान मुझे नहीं छू पाएगा। कहिए प्रभु से हाथ उठाकर, प्रभु कुछ भी हो जाए मैं अभिषेक को बनाए रखो, मेरा ध्यान मेरे प्रश्नों की ओर न जाए, शत्रु चढ़ाई करता है उसकी ओर न जाए। शत्रु जब चढ़ाई करे मैं अभिषेक को, आग को बनाए रखना भूलकर उसकी चिंता में डूब न जाऊं, क्योंकि अभिषेक ही है, अभिषेक, अभिषेक है जो मुझे सुरक्षित रखेगा। हालेलुया। आपको पहले भी ये बात प्रभु के दासों ने आपको बताई है। जब पहले के जमाने में भेड़ों को ऐसे इंसेक्ट से, ऐसे जंतुओं से सुरक्षित रखना होता था, ऐसे जंतुओं के हमले से सुरक्षित रखना होता था, चरवाहे भेड़ों के ऊपर तेल मल देते थे और जब तेल वो भेड़ों के ऊपर लगाया जाता था, ऐसे जंतु, ऐसे इंसेक्ट उसको छू नहीं पाते थे।
उसको छू नहीं पाते थे क्योंकि उसके ऊपर तेल रहता था। आप परमेश्वर की भेड़ हो और आपके लिए पवित्र आत्मा का तेल अभिषेक सुरक्षा है प्यारो। वो तेल को अपने ऊपर हमेशा बनाए रखना, वो तेल को हमेशा अपने ऊपर बनाए रखना, वो तेल को गंवाना नहीं प्यारो। प्रभु तेल लगाता है फिर कीचड़ में जाकर वो तेल को गंवा नहीं देना, पाप में जाकर वो तेल को गंवा नहीं देना, धूल में जाकर मिट्टी अपने आप पर लगाकर वो तेल को गंवा नहीं देना। पापों का कीचड़, पापों की मिट्टी वो तेल को आपके ऊपर से दूर कर सकता है। और शैतान बस यही चाहता है कि आपसे अभिषेक गायब हो और वो सफल हो जाए। उसको एक ही बात की परवाह है कि ये जो प्रभु का बेटा बेटी है, भले मसीह हो, भले चर्च में जाए, कलीसिया में जाए, पर अभिषेक नहीं होना चाहिए। इसका अभिषेक कुछ भी करो गायब हो जाए। याद रखें, आपका अभिषेक आपकी सुरक्षा है। अभिषेक के बगैर मैं और आप कुछ नहीं है प्यारो। हाथों को उठाए प्रभु से कहे, प्रभु चाहे कुछ भी हो जाए मैं मेरा अभिषेक बनाए रखूंगा, चाहे कीमत चुकानी पड़े, कष्ट झेलना पड़े, सैक्रिफाइस करने पड़े। प्रभु मेरा ध्यान मेरे कष्टों की ओर, बीमारियों की ओर, प्रश्नों की ओर शैतान न ले जाए। शत्रु भले चढ़ाई करे, मुझे उसकी परवाह नहीं करनी है, उससे मैं निराश नहीं होऊंगा, उससे मेरा फेथ कमजोर नहीं होने दूंगा। मैं अपने विश्वास को बनाए रखूंगा। मैं ये परवाह नहीं करूंगा कि मेरे विरुद्ध कौन सा शत्रु आ रहा है, कितना बड़ा आ रहा है, क्योंकि भले रेल के समान आपके विरुद्ध चढ़ाई करे, यहोवा का आत्मा उसके विरुद्ध जय का झंडा आपके लिए खड़ा करेगा। बस मुझे यही करना है कि आत्मा की आग को मेरे अंदर जलाए रखना है, उससे गवाना नहीं है। मांगे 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 प्यारो, मुंह खोल कर मांगे, प्रभु मुझे तेरी आग को बनाए रखना है, मुझे अभिषेक को संभाले रखना है। मेरे लिए अभिषेक सबसे मूल्यवान हो जाए। मैं अभिषेक के लिए कुछ भी कीमत चुकाऊं, जल्दी उठना पड़े दुआ के लिए मैं उठूं, पाप को छोड़ना पड़े प्रभु मैं छोड़ूं, ऐसी ऐप डिलीट करनी पड़े मैं डिलीट करूं, ऐसे वीडियो देखना बंद करना पड़े देखना बंद कर दूं, ऐसे फ्रेंड्स को त्यागना पड़े मैं उस, उन्हें त्याग दूं प्रभु, क्योंकि अभिषेक है जो मेरी सुरक्षा है, अभिषेक है जो मेरे जीवन में परिवर्तन ला सकता है, पवित्र आत्मा की आग है जो मेरे शत्रुओं से मुझे बचाए रख सकती है। प्रभु मैं हारा हुआ जीवन नहीं जीना चाहता अभिषेक के बगैर। मेरी टॉप मोस्ट प्रायोरिटी अभिषेक बन जाए, मेरी टॉप मोस्ट प्रायोरिटी पवित्र आत्मा की आग बन जाए प्रभु। मैं चाहे कुछ भी हो, मैं डिस्टर्ब होने वाला नहीं, मैं निराश होने वाला नहीं, मैं हार मानने वाला नहीं। जब तक मैं अभिषिक्त हूं मैं सुरक्षित हूं।
जब दाऊद का अभिषेक किया गया, शत्रु जरूर खड़ा हुआ, लेकिन प्रभु ने, प्रभु के पास जब जाकर दाऊद ने पूछा, प्रभु मैं चढ़ाई करूं? प्रभु ने कहा चढ़ाई कर, तू विजयी होगा। शत्रु भले आपके विरुद्ध चढ़ाई करे, प्रश्न आए आपके जीवन में, चाहे कुछ भी आए आपके जीवन में, जब आप अभिषेक से भरे हुए हो, आप अपने शत्रुओं के ऊपर विजय पाओगे, आप अपने शत्रुओं के ऊपर विजय पाओगे। और जब आप अभिषिक्त हो, शत्रु भले बार बार हमला करे आपके विरुद्ध, आपको डरना नहीं है, क्योंकि यहोवा खुद आपके लिए आपके बैटल ग्राउंड में उतर आएगा, आपके बदले वो लड़ेगा। प्रभु ने दाऊद को कहा, तुझे सनसनाहट सुनाई देगी, तुझे सनसनाहट सुनाई देगी। ओ हालेलुया। यहाँ खड़े ऐसे लोग जो लड़ाई कर रहे हैं, जिनके विरोध अभिषेक जब आपके लिए किया गया, तब से शैतान आपके पीछे पड़ा है। हम आपको कहना चाहते हैं, यहोवा आपके लिए युद्ध करेगा, यहोवा आपके लिए युद्ध करेगा। डरिए मत, डरिए मत, डरिए मत, आप अभिषिक्त हो, आप अभिषिक्त हो। यहोवा का आत्मा, आत्मा के द्वारा आपको अभिषेक किया गया है। डरिए मत, यहोवा आपके लिए लड़ेगा, यहोवा आपके लिए लड़ेगा। सनसनाहट को सुनिए विश्वास से, सनसनाहट को सुनिए और कहिए, यहोवा मेरे युद्धों में मेरे बदले लड़ने के लिए उतर आया है, मैं अभिषेक हूं। हालेलुया। मैं विजयवंत हूं क्योंकि मैं अभिषेक्त हूं। हालेलुया। कहिए प्रभु से, मैं युद्धों से डरने वाला नहीं, मैं शत्रु के हमलों से डरने वाला नहीं, क्योंकि मैं अभिषेक्त हूं। मेरा ध्यान सिर्फ अभिषेक को बनाए रखने में लगाने के लिए अनुग्रह दे। मेरा ध्यान सिर्फ आग को जलाए रखने के लिए, उस पर ध्यान रखने के लिए अनुग्रह दे प्रभु। मेरा ध्यान शैतान कहीं और न ले जाए। कहिए, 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 मांगे। कई लोग आप यूं ही खड़े हो प्यारो, आप मांगे, अपने दिल को परमेश्वर के आगे खाली करिए। कहिए, मुंह खोल कर कहिए, प्रभु मुझे तेरी आत्मा को जलाए, आत्मा की आग को जलाए रखना है, अभिषेक को बनाए रखना है। हालेलुया। प्यारो, ये गीत जब हम प्ले कर रहे हैं, आप दुआ करें प्यारो, आप दुआ करें कि प्रभु पवित्र आत्मा की आग मेरे जीवन में बनाए रखने के लिए मुझे अनुग्रह दे। दुआ करते रहिए प्यारो, शांत मत रहना। यहाँ हम हमारी चर्च सर्विस को पूरा करते हैं, आगे हम मिनिस्टर करेंगे प्रभु के दास दुआ में जा रहे हैं। यहाँ से जिसको घर जाना है वो जा सकते हैं, बाकी का समय दुआ का समय है। जिसको घर जाना है आप फ्री हो, आप जा सकते हो। जिसको दुआ के लिए खड़ा रहना आप दुआ के लिए खड़ा रहे।
अपने फलों से तू मुझको सजा दे, यही है दिल की दुआ।
से तू मुझको सजा दे, हाथों को उठाकर कहे प्रभु से,
अपने फलों से तू मुझको सजा दे, यही है दिल की दुआ।
कहिए, कहिए प्रभु से, प्रभु तेरे फल मेरे अंदर उगा प्रभु।
यही है दिल की तू। हाथों को उठाकर गाए, रुआ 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 रुआ। कहे ऊंची आवाज में, रुआ रुआ। मांगे मांगे प्रभु से कहे, प्रभु और समर, और आग, और अभिषेक।
रुआ रुआ, मेरी सोचों में,
मेरे ख्यालों में रुआ रुआ।
तू
मेरी सोचों में, मेरी सोचों तोरीना मखारा ला बारा बखारा ला बा सोको थोरो लो बोरीना मकारा ला बा रिसोरीना बाखारा ला बारा बा सेरियो रुआ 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 रू रुआ रुआ।
मेरी सोचों में, मेरे ख्यालों में तू आ, रुआ
हाथों को उठाकर प्रभु से कहे, प्रभु तेरा अभिषेक, तेरी रूह मुझ पर फिर से उतर आए और मुझे नया बल प्रदान करे, ताकि मैं निराश न हो, ताकि मेरा विश्वास कमजोर न हो। प्रभु मुझे अनुग्रह दे, तेरी रूह से भर, तेरी रूह से भर, तेरी आग से भर प्रभु।
अपनी हजूरी से मुझको जिला दे, ऐ रूहे पाक खुदा।
से मुझको जिला दे। प्रभु से कहे, प्रभु मुझे पुनर्जीवित कर,
पाकीज़गी से भर दे ये जीवन, यही मेरी इल्तिजा।
प्रभु तू मुझे पुनर्जीवित कर। रोबोरीना माकारा लाबा सेरियो ठोरो लोबोरीना ना माकारा लाबा रा रे ना नमक ओरी बारीना माकारा लाबा से।
पाकीज़गी से भर दे ये जीवन, यही मेरी इल्तिजा,
प्रभु पवित्रता में जीवन बनाने का अनुग्रह दे। तेरे भय मानकर मैं जीऊं प्रभु, ये मेरी इच्छा है।
यही मेरी इल्तिजा।
रुआ गाए गाए, हाथों को उठाए, हाथों को उठाकर गाए, ऊंची आवाज में, ऊंची आवाज में रुआ।
रुआ, रुआ। मेरी सोचों में, मेरे ख्यालों में तू
हे प्रभु मेरे सोच विचारों का अंकुश ले ले आपके रूह, मेरे सोच विचारों का आपका रूह अंकुश ले ले।
रुआ,
ओ हालेलुया। रुआ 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 रुआ।
रूह। प्रभु से कहे, प्रभु मुझे आपके रूह की पवित्र आत्मा की जरूरत है, वो आग की मुझे जरूरत है प्रभु। मैं पीछे न हट जाऊं इसलिए मुझे तेरी सामर्थ की जरूरत है। मैं निराश न हो जाऊं इसलिए मुझे आपकी सामर्थ की जरूरत है। कहिए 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 कहिए, ऊंची आवाज में कहिए प्यारो। पवित्र आत्मा की सामर्थ हमारे बीच है प्यारो। वो आपको छू रहा है, वो आपको अभिषेक कर रहा है, नई सामर्थ से भर रहा है। हालेलुया। आ, रुआ रुआ रूह है खुदा। प्रभु से कहे, प्रभु तेरी आत्मा आज मुझे छू ले, तेरी आत्मा आज मुझे छू ले, तेरी आत्मा आज मुझे छू ले। रे ब्रे नेम रो लोबो शोको थोरो लोबो रे नाना माखारा लाबा शोरी अंदारा लाबा रोबो रीना मा शेरे थारा लाबा राना ना माखारा लाबा रोबो री अंदारा लाबा शेरियो खो थोरो लोबो रीना ना माखारा लाबा राबा रोबो सोरू नाना ना माखारा लाबा राबा बाबा शेरी अंदारा लाबा राना ना मा रोबरो सेरी लन्ना रामा खारा लाबा शेके तेरे लेबेरे ने ना माखारा लाबा रा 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 रोबरो सेरी अंदारा लाबा रा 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 रा। ओ छूले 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 पवित्र आत्मा। भूख भूख बताए अपनी, प्यास बताए अपने। खड़े मत रहिए, खड़े मत रहिए, खड़े मत रहिए। यहाँ वहां देखे नहीं, यहाँ वहां देखने का समय नहीं है। पवित्र आत्मा आपको छू रहा है। और बेनी में
एक बारिश की तरह, एक अग्नि के समान, या गिर जाए मुझ पे एक चादर के समान। एक बारिश की तरह, एक अग्नि के समान, या गिर जाए मुझ पे एक चादर के समान। हो दुगना और ताजा हो अभिषेक आज मुझ पे। हो दुगना दुगना पहले से ज्यादा ज्यादा हो अभिषेक आज मुझ पे। एक बारिश की तरह, एक अग्नि के समान, या गिर जाए मुझ पे एक चादर के समान, एक बारिश की तरह, एक अग्नि के समान, या गिर जाए मुझ पे एक चादर के समान, हो दुगना और ताजा हो अभिषेक आज मुझ पे, हो दुगना दुगना पहले से ज्यादा ज्यादा हो अभिषेक आज मुझ पे। प्रियो, आइए यीशु मसीह को कहे, अभिषेक कर दे मुझे तू प्रभु तेरी रूह से, ताकि मैं आपके समान बन सकूं। अभिषेक कर दे मुझे तेरी रूह से, ताकि मैं बन सकूं हूबहू तेरे जैसा। अभिषेक कर दे मुझे तेरी रूह से, ताकि मैं बन सकूं हूबहू तेरे जैसा। हो दुगना और ताजा हो अभिषेक आज मुझ पे। पूरे दिल से गाए। हो दुगना दुगना पहले से ज्यादा ज्यादा हो अभिषेक आज मुझ पे। तेरी बातों को मैं सुन सकूं, तेरी बातों को मैं सुन सकूं, एक ऐसी कृपा कर दे मुझ पे यीशु। तेरी नजरों से मैं देख सकूं, तेरी बातों को मैं सुन सकूं, एक ऐसी कृपा कर दे मुझ पे यीशु। फिर से गाएंगे, तेरी नजरों से मैं देख सकूं, तेरी बातों मैं सुन सकूं, एक ऐसी कृपा कर दे मुझ पे यीशु। हो दुगना और ताजा हो अभिषेक
आप विश्वास से चलने वाले लोग हैं, देखकर चलने वाले लोग नहीं। आप जो विश्वास रखोगे प्रभु आपके लिए करेगा। प्रभु ने सबको ऐसा कहा, जितने लोगों को चंगा करा तेरे विश्वास के अनुसार तुझसे हो जाए। आप जो विश्वास करोगे होगा, भले ना देखो विश्वास करो, प्रभु बहुत ही अद्भुत काम करेंगे। आमीन। आइए अपनी आंखों को बंद करें, हाथों को उठाए, पूरे दिल से थैंक यू कहे प्रभु से, कहे यीशु तेरा धन्यवाद। जो भी आपने हमारे लिए किया है बहुत मूल्य है प्रभु, जो भी आपने मुझे दिया है वो बहुत मूल्यवान है। सिर झुकाकर प्रभु यह पाप, प्रभु यीशु पाक आत्मा, आज जो अभिषेक आपने दिया है हम आपका धन्यवाद करते हैं, क्योंकि ये आपकी ओर से प्रभु, ये करने वाले पवित्र आत्मा आप हो, हम तो सिर्फ जरिया है प्रभु। मूल्यवान पवित्र आत्मा आपने हमें मूल्यवान अभिषेक से फिर से अभिषेक करा। आपका धन्यवाद प्रभु, आपका धन्यवाद। इसे बनाए रखे, इसे बनाए रखे प्रभु, ये आग को जलती रखे। शैतान इसे बुझाने के लिए चाहे कुछ भी कर, हम डरने वाले नहीं है, क्योंकि हमारी सुरक्षा हमारा यहोवा बाप करता है, वो हमारे बदले लड़ता है। हमें तो चिंता सिर्फ एक ही बा-, एक ही बात की लगी रहनी चाहिए, ये अभिषेक को मैं संभाले रखूं। ये करने के लिए परमेश्वर मुझे अनुग्रह दीजिए, हमें अनुग्रह दीजिए। ये हमारी दुआ प्रभु यीशु के नाम से है, आप कबूल करें परमेश्वर पिता, यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं, आमीन। परमेश्वर ने सिखाई दुआ साथ मिलकर कहे, આકાશમાંના અમારા બાપ, તારું નામ પવિત્ર મનાવ, તારું રાજ્ય આવ, જેમ આકાશમાં તેમ પૃથ્વી પર તારી ઈચ્છા પૂરી થાવ. યશ મારી રોટલી આજે અમને આપો. જેમ અમે અમારા ઋણીઓને માફ કર્યા છે તેમ તમે અમારું ઋણ અમને માફ કરો. પરીક્ષણમાં ન લાવ, ભૂંડાઈથી અમારો છૂટકો કરો. રાજ્ય, પરાક્રમ તથા મહિમા કાળ સુધી તમારા છે. आमीन, आमीन। परमेश्वर प्रभु यहोवा बाप का अनुग्रह, प्रभु यीशु की कृपा और दया, पवित्र आत्मा की संगति और अभिषेक और आग हम सबके साथ आज से लेकर हमेशा तक बनी रहे। आमीन। ताली बजाकर प्रभु का धन्यवाद करें। हालेलुया, हालेलुया। प्रभु जो कर रहा है प्यारो हमारे बीच वो अद्भुत है, इसे संभाले रखिए। अ, अभिषेक सिर्फ लोगों के ऊपर नहीं, चीजों पर भी आ सकता है, और वो आने वाले दिनों में आप देखोगे। हालेलुया, हालेलुया। यहाँ से अभिषेक ऑयल ले जाकर आप किसी के ऊपर लगाओगे, प्रभु उनके जीवन में काम करेगा। अभिषेक पानी आप लेकर जाओगे, प्रभु वहां उनके जीवनों में करेगा काम, बंधनों को तोड़ेगा। और ये बिब्लिकल है। परमेश्वर के दासों की परछाई भी काम करती थी। काम, काम परछाई से नहीं होता था, रुमाल से नहीं होता था, उसके ऊपर पवित्र आत्मा ने अभिषेक किया था। हालेलुया। और वो प्रभु आने वाले दिनों में करेंगे। आमीन।
हमेशा अपना आप को याद दिलाते रहे, मैं अभिषेक हूँ, मैं आम नहीं, मैं खास हूँ। आमीन। प्रभु आप सभी को आशीषित करें। Thank you, God bless you.
परमेश्वर के दास जो बोल रहे, आज सुबह ही ये बात प्रार्थना में परमेश्वर मुझे बुला रहे थे कि ऐसी चीज़ें, बॉटल्स हो या कुछ भी हो, आने वाले समय में यहाँ से आप ले जाओगे और वो उस पर अभिषेक है, इसलिए ये कंफर्म है, दिस इज अ प्रोफेटिक, ये बिल्कुल सही है और परमेश्वर के आत्मा की अगुवाई में बोली हुई बात है और जरूर अद्भुत काम होने वाले हैं। आप अपने आप को अवेलेबल कर दीजिए। परमेश्वर ने एक बड़ी बात यहाँ पर दिखाई। बहुत सारे लोग बैठे रहते हैं, बहुत सारे लोग इधर उधर देखते रहते हैं। ये बात वो देखते रहने का नहीं है। जब सम पीछे सेना फारून की खड़ी थी, सामने रास्ता तैयार था, समुंदर का पानी दो हिस्से हो चुका था, अब निकलने की बारी थी, वो वहां देखने की बारी नहीं थी, वहां से निकलने की बारी थी। और इसीलिए तमाशा ना देखें, तमाशा नहीं, मुझे डिलीवरेंस का पार्ट बनना है। यहां क्या हो रहा है क्या नहीं, ये नहीं देखना है, मुझे उसमें जुड़ जाना है, नहीं तो आप फिरौन के शिकार बन जाओगे। आपको समुद्र के उस पार ही जाना है और समुद्र के उस पार जाने वाले लोग ही प्रभु की महिमा करने वाले बने। पता है आपको, वहां से ही पीढ़ियों का निर्माण हुआ जो आगे राजाओं को और प्र-, नबियों को जन्म देने वाले बने। समुद्र के उस पार मत रहना, कंप्लीटली इस पार आ जाना, नहीं तो सच में बहुत भयानक स्थिति हो जाएगी। आप वापस फिरौन के शिकार बन सकते हो। समुंदर बीच में है, उसको निकालिए। और अभिषेक दो भाग करता है उन हिस्सों को, उन समुंदर को। आज मैंने वो चीज दर्शन में यहाँ जब प्रार्थना हो रही थी वहां दिखाई दे रहे थे, प्रभु बोल रहे थे ये, ये दो हिस्सा हो चुका है, निकलो जितने हो निकल सकते हो, जितने निकल सकते हो निकलो। ट्रेडिशन के बंधन से जितने निकल सकते हो निकलो, अपने माइंडसेट के बंधन से जितने निकल सकते हो निकलो। आपको अलग किया है मतलब आप जरिया बनने वाले हो। अभिषेक आपका हुआ है मतलब जरिया प्रभु आपको बनाने वाला है। अपने आप को अलग करिए, नहीं तो आप शिकार बन जाओगे। आप विक्टर बन सकते हो या विक्टिम बन सकते हो, मतलब आप विजेता बनोगे या तो शिकार बनोगे, दो में से एक ही होगा। कदम आगे जाएंगे तो विक्टर, विजेता बनोगे। ये बात हमेशा ध्यान में रखना। आगे प्रभु का आत्मा और भी अगुवाई करता जाएगा और आप नई बातों को पाकर प्रभु में महिमा में आगे बढ़ोगे। बट इसको संभाले रखना सिर्फ संडे नहीं है, मंडे टू फ्राइडे सैटरडे आपको संभालना है, तब अद्भुत कामों को आने वाले समय में आप देखोगे। मंडे टू फ्राइडे संभाल लीजिए, ये आपकी स्पिरिट वॉक होगी। मंडे टू फ्राइडे ये आपकी लड़ाई होगी। आप अद्भुत हिस्सों को बढ़ते हुए देखोगे, समुंदर हो या नदियां हो, पानी को रुकते हुए देखोगे आप। आपको मंडे टू फ्राइडे संभालना है। प्रभु को महिमा दीजिए। God bless you all.